कर दो करते हैं इसके फ्रेंट लुक की तो आप देख सकते हैं इसमें काफी काफी ग्लोशिप फिनिस दिया है इसके कलर में क्लड़। उल्याय कलर में इसके कलर में यह गाड़ी हिरो ARE लेक्त्रिक फ्लैस्फ एलेक्स पूर यहां पर लोगों लिया हुआ ही सब्सक्राइब करें अच्छा लगता है अच्छा से ग्राफिक दिये हुए है यह काफी पूंपे और स्मॉल है और स्टुडेंट्स आप इसका लुक्स देखिए अब गैस इसके बेक की बात करते हैं तो तो यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर हीरो फ्लेश एलक्स की ब्र पर दोडिंग कुछ भी आप एक वेक रख सकते हैं करी दूर पर जाते हैं तो तो गैस अब बात करते हैं इसके फंक्शन की तो गैस इसको चालू किया है यह इसका डीजिटल मीटर यह डीजिटल मीटर एफुल और गैस यह नौर्मल फंक्शन और इसमें स्टार्ट करने का अप्शन भी दिये हुआ है यहां पर प्रेस करोगे तो इसकुटी में पावर जनरेट होगी और यह स्टार्ट हो जाएगी और में पेट्रोल इसकुटी की चैसे यहां पर ओन आफ का स्विच भी दिये हुआ है अब गैस इसके बात करते हैं फ्रेंट में नीचे की साइड तो आपको यहां पर दिया हुआ खुछ विकरी करने के लिए अब्र श्रक बा extr civ में काफी ज्यादा दिया हुआ कि रख सकते हैं इसके सीट की तो आप इसकी seat देखिए काफी comfortable seat है यहाँ पर आप दो देने बेट सकते हैं और तीसरे को बेटाना चाहे तो यह ही है especially इसके brakes की बात करते हैं तो front में इसमें normal brakes दिये हुए disc brake नहीं दिये हुए drum brakes से यह और guys आप देख सकते हैं बेक में भी इसमें drum brakes से दिये हुए क्योंकि इसकी power नहीं है इतनी इसलिए drum brakes से इसमें useful है wheels की बात करें तो इसमें alloy wheels मिलते हैं drum brakes मिलते हैं और यहाँ पर tire की बात करें तो इसमें tubeless tire मिलते हैं front में आपको telescopic suspension मिल जाते हैं और guys आपको पीछे की side dual shock absorbers मिल जाते हैं suspension dual shock absorbers इसमें motor 250 watt की BLDC मोटर मिल जाती है जो की पाईया में लगी हुई है इसकी motor इसकी price की बात करें तो यह आपको 56,940 रूपीज की मिल जाती है यह गाड़ी और guys अब hero की गाड़ियों में subsidy भी काफी मिल रही है तो आप बिंदास खरी दिये आपको काफी beneficial रहेगी तो guys इस गाड़ी में ITO registration की दुर्वत नहीं है आप बिना ITO registration की इस गाड़ी को चला सकते हो guys इसके top speed की बात करें तो 27 की इसकी top speed मिल जाती है और guys इसकी range की बात करते हैं तो 52 से 60 की है गाड़ी range दे जाती है hero electric flex नाम की गाड़ी guys इसकी warranty की बात करते हैं तो इस गाड़ी में warranty आपको 3 years की मिल जाती है battery, motor और controller पे इसकी 3 साल की warranty इस पे मिल जाती है आपको battery लगे होई है तो सबस्क्राइब इसमें charger मिल जाता है इसको यह है इसका charger और इसमें सबीन यह को खूलना होता है रिस इसके नीचे ho lauti लगे हूए हम है जो कि anुठ्री में दीमा किरी यह 개डी आप चाहे तो इसको खोल के भी चार्ज कर सकते हैं और इसमें पो भी दी होग आगे की तरब आप यहां से भी चार्च कर 2 गाड़ी तो यह इसकी दित्र में पेड़ी है आप चाहे तो इसको खोल के भी चार्ज कर सकते हैं और इसमें पोर्ट भी दियो हुआ है आगे की तरफ आप यहां से भी चार्ज कर सकते हैं यहां से भी चार्ज कर सकते हैं और आप चाहे तो इसको खोल के भी चार्ज कर सकते है इसको अपर कुछ भी रख सकते हैं छोटा मोटा इलेक्रिक घाड़ी में आपको इत्ता ही स्पेस मिलता है डिक्की में पीछे की साइड तो गाइज यह इसकी एंसी भी है अगर आप इसमें ज़्यादा लॉड लेंगे या कोई भी प्रोब्लम आएगी तो यह बंद हो तो गाइज यह इसकी फ्रेंट में एली डिलाइट जो कि काफी ज्यादा रोशनी दे रही है और यह इसका इंडिकेटर पिछे की साइट भी दिखा देता हूं वैसे आपको यह सब घड़ियों मिलता है लेकिन फिर भी दिखा ही देता हूं कैसा लगता है इसमें ऐसा लगता ह है कुछ इसका आपको एक और मोडल भी मिलता है रेट कलर का तो आप दोनों में से जोचा है वो खरीच सकते हैं आपको इस गाड़ी में पेर रखने का यहां पर मिल जाता है बीचे वाली चुबार्या यहां पर पेर रख सकती है अब इसके टोप स्पिट की बात कर लेते हैं तो आप इसको ओन करके में इसकी टोप स्पिट चेक करता हूं कि यह कहां तक जाती है तो आप देख सकते हैं यह 27 तक 22 स्पीड है आपको यह एनक्रिक टोप स्पिट बें तो हम इसकी लोगे सुमझें पेरेस और रसपर देदें के इसके में आप इसकी टोप स्पिट करता है तो विंद्धर नई प्रियों में इसे बाइवाए